Hello everyone, how are you all? Myself Akhilesh Daga. I hope that you're doing super duper amazing. वो कहते हैं कि अगर किसी चीज को तुम्हें हासिल करना होगा तो हार्ड वर्क बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है। I totally agree with this, but यार हार्ड वर्क के साथ अगर हम लोग एक और चीज ऐड कर दे, that is smart work, तो यार हम लोग हमारे गोल पर ना डेफिनेटली बहुत ही जल्दी पहुंच पाएंगे। सो, आज मैं आपको एक प्रो टिप देने वाला हूं जिसके थ्रू आप लोग आपकी ca foundation की एग्जाम्स को बहुत ही अच्छे नंबर से पास कर सकते हो और आपको एग्रीगेट का टेंशन नहीं रहेगा। तो एग्रीगेट में कई बार बच्चे अटक जाते हैं 200 लाने के लिए, लेकिन इसको कैसे अचीव करें देखो यार आपको फटाफट से बता देता हूं, बहुत ही छोटा वीडियो रहेगा, 2-3 मिनट से ज्यादा नहीं रहेगा। अ, चार सब्जेक्ट्स आपको होते हैं ca foundation में, जी हाँ, accounts, law, mathematics and economics. तो आप लोगों को दो सब्जेक्टिव पेपर है, अकाउंट्स एंड लॉ। अकाउंट्स तो यार खैर बच्चों को प्रैक्टिकल सब्जेक्ट शायद पसंद होता है तो यहाँ पर ये लोग मैनेज कर लेते हैं। लॉ में आप लोगों को क्या करना होगा, लॉ में आप लोगों को समझता सब कुछ है लेकिन लिखने में प्रैक्टिस नहीं होती है या फिर लिखने में दिक्कत आती है, तो आप लोगों को यहाँ पर राइटिंग प्रैक्टिस करनी होगी। तो definitely it is going to help you. एक क्वेश्चन डेली लिख दो, ठीक है, वन पेज डेली आप लोग लिखोगे तो डेफिनेटली ये बहुत ज्यादा आपको हेल्प हो सकता है। मैथमेटिक्स में बहुत सारे लोगों को प्रॉब्लम होती है, तो मेक श्योर that कि आप लोग यहाँ पर एक इंपॉर्टेंट चैप्टर्स की लिस्ट बना दो, थोड़ा सा सिलेक्टिव स्टडी कर लो और लिख लिख कर ही सॉल्व करें। And economics guys is the pro tip that I want to give you. Economics definitely is going to help you to actually make your score above 200. I have seen so many results, uh, this time and बहुत बहुत पहले भी बहुत सारे रिजल्ट्स देखे हैं। तो यार इकोनॉमिक्स हमेशा हेल्प कर रहा है क्योंकि यहाँ पर सिलेबस छोटा है, एमसीक्यू पेपर है और हम लोग यहाँ पर स्कोर कर सकते हैं। तो don't ignore this subject, I would say that make sure at least 50-50 मुझे मार्क्स सारे सब्जेक्ट्स में आ जाए और एटलीस्ट यहाँ पर मैं स्कोर कर सकूं। तो यार जो एवरेज स्टूडेंट भी है, मैं यहाँ पर ये उन लोगों के लिए कहना चाहता हूँ जो एवरेज स्टूडेंट भी है वो भी बहुत आसानी से पास कर सकता है ca foundation की एग्जाम अगर उसने थोड़ा सा स्मार्ट स्टडी किया तो। Eco, small syllabus, right, MCQ paper and definitely you can score more. मतलब आप लोग 80 85 प्लस भी टारगेट कर सकते हो और ये अचीवेबल है। लॉ में राइटिंग प्रैक्टिस करनी है, मैथ्स में थोड़ा सिलेक्टिव गेम खेल सकते हो एंड अकाउंट्स तो यार मतलब मैनेज हो जाता है, मतलब हमको अच्छा भी लगता है अकाउंट्स जनरली अच्छा लगता है एंड मैनेज हो जाता है। So guys the pro tip over here is economics में फोड़ना फोड़ना है कोई भी हालत में, 80 85 प्लस डेफिनेटली आ सकते हैं, ये बात जरूर याद रखना। तो मैं कहूंगा एट the end कि यार ca foundation में फेल होना डिफिकल्ट है बिकॉज 50 50 50 और 80 भी आ जाते हैं, 60 60 60 और 80 भी आ जाते हैं, तो भी हम लोग यहाँ पर क्रैक कर चुके हैं हमारी ca foundation exam, 200 plus हमें स्कोर हो चुका है। सो गाइज ऐसे ही हम लोग मिलते रहेंगे बहुत सारे अमेजिंग इंफॉर्मेटिव वीडियोस के साथ और मैं आप लोगों को मोटिवेट करते रहूंगा, हेल्प करते रहूंगा। और अगर आपको ये टिप अच्छी लगी है तो जरूर आप लोग मुझे यहाँ पर कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा।
आपको और कौन से वीडियो चाहिए वो भी मुझे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। I am always there for you guys. And yes, अगर ये जो मैंने कहा जिसने एग्जाम दे दी है और ये एक्सेप्ट करते हैं तो यार जरूर आप लोग बता दीजिए कि जो मैंने इंफॉर्मेशन यहाँ पर दी है बिल्कुल सही है, और आप लोग आपके मार्क्स अगर चाहो तो शेयर कर सकते हो। So thank you so much, bye bye, tata, take care. Do hit the like button and do subscribe to the channel guys. Thank you so much. This is Akhilesh Daga signing off.